सभी मित्रों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। आ, ये वीडियो जो मैं बना रहा हूँ खासकर कानपुर देहात के लिए बना रहा हूँ। कानपुर देहात से थाना रूरा से लक्ष्मीकांत गौतम जी ने संपर्क किया मुझसे और मेरे द्वारा उन्हें साक्ष्य और प्रमाण दिया गया, जो कि हाई कोर्ट के द्वारा ये जवाब मिला था जिसमें सरकार ने अपना जवाब दिया था, जिसमें सरकार ने और अधिकारियों ने ये कहा है लिखित तौर पर कि ग्राम प्रहरियों को दो ड्यूटी करना होता है और मैं दो ड्यूटी का पैसा देता हूँ। तो इससे अच्छी पहल ये हो गई है कि उस प्रमाण को ज्ञापन के साथ लगाकर सोमवार को कानपुर देहात मुख्यालय माती में लक्ष्मीकांत गौतम जी के द्वारा ज्ञापन दिया जा रहा है अपने ग्राम प्रहरियों की ड्यूटी को लेकर के, क्योंकि कानपुर देहात में दो की बजाय चार चार आठ आठ ड्यूटी लोग करते हैं, लेकिन उसका कोई पैसा नहीं मिलता है, इसलिए बहुत सारे ग्राम प्रहरी जाग चुके हैं। हालाँकि लक्ष्मीकांत जी पहले हमें नहीं समझ पा रहे थे और कई बार हमारा थोड़ा बहुत विरोध भी किए हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन कहते हैं ना कि अगर एक भूला हुआ व्यक्ति अगर समझ जाए तो उसे एक अच्छा इंसान कहते हैं। तो इसलिए मैं लक्ष्मीकांत गौतम जी का धन्यवाद आभार प्रकट करता हूं कि आपने हम जैसे व्यक्ति पे थोड़ा सा भरोसा किया है और मैं उम्मीद करता हूं कि आप जैसे लोगों के भरोसे पर मैं खरा उतरूं। तो मैं कानपुर देहात के जो भी चौकीदार हैं, मैं उनको एक बात निवेदन करना चाहता हूं। मेरा वीडियो अगर आप देख रहे हैं तो कृपया करके आप माती यानी लक्ष्मीकांत जी का नंबर मैं डाल दे रहा हूं, इनसे संपर्क कर लें। आप सभी पहुंच करके ज्ञापन जरूर दे दें, ये आपके हित के लिए होगा। और कानपुर देहात से वर्मा जी हैं हमारे, मैं वर्मा जी को भी कहूंगा कि आप लक्ष्मीकांत गौतम से संपर्क कर लें और जाकर के दस पंद्रह लोगों को ले जाके आप ज्ञापन जरूर सोमवार को दे दें, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं आपके पास बहुत बड़ा प्रभाव पड़ेगा आपके क्षेत्र में। तो एक तो ये साक्ष्य और प्रूफ हो गया है और मुझे लगता है हर जनपद में ये प्रूफ के साथ आपको काम करना चाहिए। यदि आपके पास नहीं है तो आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, आपके पास प्रूफ मिल जाएगा, या आप लक्ष्मीकांत गौतम जी से ले सकते हैं। तो उसमें साफ साफ शब्दों में लिखा है, लेकिन कहते हैं ना कि अंधभक्तों को कोई नहीं समझा सकता, तो मैं अंधभक्तों के लिए वीडियो नहीं बनाता हूं। मैं वीडियो बनाता हूं उन लोगों के लिए जिनको वाकई में जरूरत है अपने अधिकार के लिए, उनके लिए ये वीडियो है। हालांकि आप जानते हैं कि ईमानदारी वाले व्यक्ति का मान सम्मान नहीं होता है, ईमानदार व्यक्ति का हर कई जगह लोग अपमान भी करते हैं, लेकिन हम वो स्तंभ है कि जहां पर खड़े हो जाते हैं तो फिर उससे वहां से हिलना नाम, नामुमकिन हो जाता है।
प्यारे मित्रों, ये बहुत बढ़िया साक्ष्य है, मैं आपको बता रहा हूँ। इससे आप अपने दीवान और मुंशी और एसएचओ से तलब कर सकते हो कि जब सरकार ने जवाब दो ड्यूटी का दिया है तो हम चार ड्यूटी क्यों करेंगे भाई? तो एक तो आपका ये फ़ायदा है, और मैं खासकर उन अंधभक्तों को कहना चाहता हूँ जो मुकदमाबाजी में अभी भी नाच नाच करके पैसा देने का काम करते हैं और दूसरों से दिलवाने का काम करते हैं कि अब भी चिल्लू भर पानी में डूबकर मर जाओ, सरकार ने जवाब दे दिया है अपना, अब इसके अलावा आप क्या जवाब चाहते हैं? भाई उन्होंने कह दिया कि दो ड्यूटी के अलावा मैं पैसा नहीं दे पाऊँगा, तो आप फिर किस चीज़ का मुकदमा कर रहे हो भाई और किस चीज़ का लड़ रहे हो, मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा। ये जो लोग पैसा दे रहे हैं ये लोग क्यों नहीं पूछ रहे हैं? इनको ये नहीं पता है कि इनको गुमराह किया जा रहा है, लेकिन इनको असर ही नहीं होता। इनको लगता है कि नहीं अन्नू त्रिपाठी के घर में पैसा जा रहा हो, जैसे अन्नू त्रिपाठी को हाँ, फ़ायदा हो रहा हो बताने में। अरे हमारा क्या फ़ायदा है, हम आपका पैसा जा रहा है, पर आपका फ़र्ज़ बनता है ना कि आप सवाल जवाब करिए। आप पूछे ना भैया ये किस चीज़ का मुकदमा फिर हो रहा है। जब सरकार ने ये कह दिया है कि मैं दो ड्यूटी का पैसा दे रहा हूँ, तो फिर बताइए आपको तीस ड्यूटी कैसे दे देगी सरकार? इसके लिए नियम और प्रावधान होते हैं भाई, हलवा नहीं है ये। सरकार के जब मंशा होगी तब वो आपके विभाग का क्या करेगी, आगे बढ़ाएगी कि खत्म करेगी, वो सरकार के ऊपर डिपेंड करता है। पर ये बेवकूफी मत करिए। ये बेवकूफी जो आप लोग कर रहे हैं ना, ये सबसे बड़ा ये समझ लो घातक है आपके विभाग के लिए। और इस बेवकूफी की वजह से कई बार धरने फ्लॉप हो रहे हैं, आप समझ लीजिए, मैं फिर कह रहा हूँ, क्योंकि एक तरफ़ सरकार के डंडा डालोगे और दूसरी तरफ़ धरना प्रदर्शन करके मांगोगे तो कैसे काम चलेगा बताइए। तो कहने का तात्पर्य यही है कि यहाँ पर जो भी हो रहा है सब उल्टा सीधा हो रहा है। इस उल्टा सीधा को रोकिए आप लोग, तभी जाकर के आपका उद्धार होगा मेरे भाई। हम आपको यहाँ तक बता दें कि कई थानों पर चौकीदारों का वेरिफिकेशन स्टार्ट हो, हो चुका है। बरेली के थानों में सत्यापन प्रक्रिया जारी है और कई थानों में पहुँच रही है धीरे धीरे। आपके भी थाने पर पहुंचेगी। सत्यापन मतलब होता है कि जैसे कई लोग हमें कमेंट कर रहे थे, सवाल पूछ रहे, जवाब कर रहे, ये आपका एक वेरिफिकेशन है कि मतलब आप ड्यूटी करते हो कि नहीं करते हो, क्या कर रहे हो, कितने ग्राम प्रहरी मौजूद हैं, कौन मरा कौन ज़िंदा है, ये सब वेरिफिकेशन होता है। और वेरिफिकेशन तब होता है जब सरकार आपको कुछ न कुछ देने वाली होती है, चाहे वो आपको साइकिल दे, चाहे आपको वो वर्दी दे, चाहे आपको वो वेतन दे, मतलब कुछ भी अगर ऐसा आपके लिए आता है विशेष उपहार, तब ये सत्यापन प्रक्रिया को स्टार्ट किया जाता है। तो सत्यापन प्रक्रिया जो हो रही है वो आपके हित में हो रही है। मैं ऊपर वाले से कामना करता हूँ कि आपका वेतन मान ही बढ़े सीधा। और जो लोग हिलावाली कर रहे हैं, जो इधर उधर ड्यूटी नहीं करते हैं, चौकीदारी ज्वाइन किए हैं, उनका इसमें नुकसान होने वाला है। यदि सत्यापन अगर ईमानदारी अच्छी तरह से किया गया तो उन लोगों की नौकरी चली जाएगी जो लोग ड्यूटी नहीं कर रहे हैं। आपको बता दूँ, वेरिफिकेशन का मतलब यही है, क्योंकि सरकार इस समय सब कुछ डिजिटल कर रही है, तो हो सकता है कि आप लोगों का वेरिफिकेशन डिजिटल हो जाए। डिजिटल मतलब कि आप जब थाने पहुँचे तो आपको अपनी हाजिरी मशीन में लगवानी पड़े, तो ऐसा भी होगा। इससे जो ईमानदार लोग हैं उनके लिए फायदा होगा, ताकि जो लोग पुलिस वाले कहते हैं कि भाई ये लोग ड्यूटी नहीं आए या नहीं गए तो आपके पास एक साक्ष्य प्रूफ सरकार तक रहेगा। तो ऐसा कुछ होने का विचार मुझे ऐसा लग रहा है कि सरकार कुछ सोच रही है और कुछ करने जा रही है। आप समझ गए होंगे ना? मेरा कहने का तात्पर्य है कि मैं हमेशा आपको हमेशा एक सटीक बात बताने का प्रयास करता हूं, पर आप लोगों के पानी ऐसे रपक जाता है जैसे आपने कुछ सुना ही नहीं। तो मैं खासकर उन लोगों को कहना चाहता हूं जो भाग भाग करके मुकदमे में पागलों की तरह पैसा दे रहे हैं, या मैं देखिए मैं फिर कह रहा हूं, इसमें दोषी जो पैसे दे रहे हैं मैं उनको दोषी नहीं बोल रहा हूं, वो बेचारे नहीं समझ पा रहे हैं इस चीज को, शायद अभी नहीं समझ पा रहे लेकिन समझेंगे जरूर और एक दिन याद जरूर करेंगे अन्नू त्रिपाठी को कि हाँ यार कोई बंदा था बहुत समझाया हमको। तो कहने का मतलब क्या इसमें गलत है दो चार लोग, वो दो चार लोगों के चक्कर में चौदह सौ छियासी लोगों का जीवन अंधकार में जा रहा है, आप समझ लीजिए। बस मुझे इस बात का कष्ट हो रहा और कोई दुख नहीं है। आज जिस तरह चौदह सौ छियासी लोग लेकर के ये मुकदमा दुनियादारी किया जा रहा है, यदि यही चौदह सौ छियासी ही मिलकर के हंगामा किए होते और धरना प्रदर्शन किए होते तो शायद सरकार का जवाब आ गया होता। लेकिन वही बात है ना कि समझाएं किसको। तो मित्रों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो और सच में अगर वाकई में आप सत्य को पसंद करते हो तो लाइक करो और शेयर करो और कमेंट अपना करो। डरिए नहीं, डरेंगे तो मरेंगे, सीधी बात। और सोमवार को आप लोग कानपुर देहात, जो कानपुर देहात के लोग हैं, पहुंचे, लक्ष्मीकांत जी से संपर्क कर लें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय।